फ्रेंड, इसके बाद हम आते हैं यहाँ पे, ये क्लाउड के बारे में बता रहा था। ये होता है किसी चीज़ को हाईलाइट करना होता है तो इस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए इसको ऐसा आप क्लिक करते जाएंगे तो उसी इस पर्टिकुलर एरिया को ये हाईलाइट करने के लिए होता है, तो उसको आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं ऐसा। टाइप्स ऑफ टाइप्स ये क्लिक करना है और उसको बस साइड में रख देना है। तो इसको आप बस क्लिक करते जाइए, फिर आपको ज्वाइन होकर दीजिए, छोड़ दीजिए बस। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं, इसको कभी किसी चीज़ को हाईलाइट करना होगा तो उसके लिए आप इसको यूज करेंगे। फिर अभी हम लोग आते हैं यहाँ पे, इसके अंदर बाकी चीज़ आप देखिएगा, इतना ही था जो मैं जानता था। इसमें आते हैं मॉडिफाई में, ये है मूव कमांड। मूव का मतलब होता है अगर कोई एक सर्कल है, अगर इसको मूव करना है तो सेलेक्ट करना है एम इंटर, क्लिक यहाँ से यहाँ रखिए, सेलेक्ट इस कमांड को यहाँ से क्लिक करके इधर से इधर कहीं भी रखा, ये हो गया आपका मूव कमांड। इसी को बोलते हैं मूव कमांड। सेलेक्ट या नहीं भी सिलेक्ट करते हैं, एम इंटर करेंगे, सेलेक्ट फिर करेंगे, फिर इंटर करेंगे तो आप मूव कर सकते हैं। या फिर यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट इंटर मूव, एक जगह से दूसरी जगह पे किसी चीज़ को रखना, यही आपका होता है मूव कमांड। दो बार अगर आप इसको प्रेस करते हैं यहाँ पे तो आपका ये ड्राइंग जूम हो जाता है। सेलेक्ट कर लेंगे तो आपको जहाँ कहीं भी आपका ड्राइंग होगा वो सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ से जो ड्राइंग था वो यहाँ। तो हम आपको बता रहे थे मूव कमांड, तो ये है आपका मूव कमांड। सेलेक्ट करना है, इस टेक्स्ट को मान लिया मूव करना है, इसको सेलेक्ट करो, राइट क्लिक करके इंटर करके इसको राइट क्लिक करेंगे, अब वो इंटर का ही काम करता है, इधर चलेगा, मूव कर दिया। इसमें राइट इंटर का काम, ये जो आपका स्पेस बार होता है वो भी इंटर का ही काम करता है AutoCAD में, ये ध्यान रखिए। स्पेस बार का बटन जो है वो AutoCAD में इंटर का काम करता है। इसको सिलेक्ट करेंगे, ये इंटर किया, क्लिक, मूव करके रख दिया।
राइट क्लिक, वो कमांड तब तक यहाँ रहेगा जब तक आप दूसरा कमांड नहीं लेते हैं, फिर वो यहाँ पे चला रिसेंट में चला जाता है। जो भी आप कमांड यूज करते हैं वो यहाँ चला जाता है, ये ध्यान रखिएगा। तो आपको सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करके आप उस कमांड में दोबारा जा सकते हैं। राइट क्लिक जब आप करते हैं तो देखिए यहाँ भी बहुत से ऑप्शन है, इसको भी आपको देखना होगा। तो अभी हम वन बाई वन बताते हैं। फिर भी आपका आता है रोटेट कमांड। ये देखिए अभी ये टेक्स्ट है या आपका एक रेक्टेंगल है, मैं रेक्टेंगल बनाया। अभी ये रोटेट कमांड है, इसको सेलेक्ट करना है, इंटर करना है, क्लिक, ये हो गया रोटेट। फिर से इंटर मार देंगे, फिर सेलेक्ट करेंगे, फिर इंटर मारेंगे। इसको आप जैसा चाहे रोटेट, इसको आप 45 के एंगल पे करना चाहे तो 45 कर रहे हैं, फिर से इंटर मारेंगे, सेलेक्ट करेंगे इसको। अगर आप 90 करना चाहें 90 इंटर करेंगे तो ये 90 पे चला जाएगा। इस तरह से आप एंगल दे के भी कर सकते हैं, या फिर सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके आप रोटेट कमांड लेके आप इसको जैसे चाहे ऐसे मूव कर। अगर प्रेस F8 कर देते हैं तो ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल ही चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। F8 press करते हैं तो फिर ये जैसे चाहे आप वैसे इसको रोटेट कर सकते हैं। एक तो ये है, दूसरा है रोटेट कमांड RO, इसका कमांड है, इंटर करते हैं, सेलेक्ट करते हैं, और एक लाइन पहले बना लीजिए, ऐसा कोई भी लाइन बना लेते हैं। तो इसको रोटेट करने के लिए एक होता है RO enter, select करेंगे, इंटर करेंगे, फिर क्या इस पर क्लिक करेंगे, फिर ये देखिए यहाँ पर रेफरेंस दिया हुआ है, तो इस पे अगर इस तरह से ब्लू कलर कहीं भी अगर आपको दिखे इस तरह से, तो समझिए आपको एक एक्स्ट्रा कमांड इसमें और है, आप इसको यूज करें या ना करें वो आपकी मर्जी है, लेकिन ये एक कमांड है, इसीलिए इसका पहला जो वर्ड है वो ब्लू कलर है। तो हम आर प्रेस कर देते हैं, वही पहला वर्ड ही आपको प्रेस करना रहेगा, पहला अक्षर इंटर किया। फिर क्या करेंगे, फिर first point and second point, sorry reference के लिए क्या करते हैं, F8 पहले बंद कर दीजिए, RO enter, select object enter, ये हो गया। सबसे पहले इसको मूव करके यहाँ लाके यहाँ रख दीजिए। अब RO enter, select enter, click first point. अब लेंगे रेफरेंस are enter, फिर यहीं पे क्लिक करेंगे, फिर इस पॉइंट को पकड़ेंगे और लाके इसके पैरेलल रख देंगे। ये होता है रेफरेंस। किसी चीज को मूव करना है या रोटेट करना है, ये देखिए इसको सिलेक्ट करते हैं, RO enter करते हैं, यहाँ से अब इसको रोटेट करना है, फिर ये रोटेट तो हो गया, लेकिन रेफरेंस के साथ अगर करना है तो फिर आपको are enter press करना होगा। फिर क्या करेंगे, हम इस पॉइंट को पकड़ेंगे और इस पॉइंट को पकड़ेंगे, फिर ये तीसरे जगह पे ले जाके क्लिक कर लेंगे। इसी का नाम है रेफरेंस के साथ किसी चीज को रोटेट करना। तो ये हो गया आपका रोटेशन। और एक तो आप एंगल दे सकते हैं, अभी इसके अभी आर ओ इंटर करके इसको अगर आप 20 या 90 अगर आप एंगल दे देते हैं तो 90 पे ये देखिए रोटेट हो जाता है। इसके बाद आपका आता है ये देखिए ट्रिम और एक्सटेंड। ट्रिम कमांड क्या होता है, इसको सेलेक्ट करना है, क्लिक लेफ्ट राइट क्लिक करके फिर आप इसको ऐसे यहाँ पे देखते हैं TR करेंगे तो आ जाएगा ये क्लिक, डबल इंटर यहाँ पे मारना है तो ये देखिए इन सब चीज़ों को डिलीट कर देगा। जो इसको डिलीट करने के लायक जो चीज़ दिखेगा उसको ये रिमूव कर देगा, नहीं तो नहीं करेगा। मैं फिर से इसको समझाता हूँ। ये एक कमांड, ये एक ऐसा ऑब्जेक्ट है। अभी TR double enter करते हैं तो एक तो आप पूरा सेलेक्ट कर लीजिए तो ये जितना ट्रिम होने वाला होगा उतने को ये उड़ा देगा। अब ये दोनों ट्रिम नहीं होने वाले हैं। कंट्रोल जेड मारते हैं तो वो वापस आ जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अंडू एंड रीडू देखिए यहाँ पे होता है, ये चला गया, इधर से करेंगे तो आ जाएगा। अंडू एंड रीडू ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको आप इसका शॉर्ट की यूज करेंगे कंट्रोल जेड के साथ, कंट्रोल जेड। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। TR enter, अगर एक बार इंटर करते हैं तो ये आपको पूरा ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद ऑप्शन देता है, फिर एक बार इंटर करेंगे, अब ये बोलेगा किसको ट्रिम करना है। देखिए ये जी जब आप उस पर कर्सर रखते हैं तो देखिए चेंज हो जाता है। अब इसमें से ये ट्रिम हो सकता है या फिर ये हो सकता है। वो बताता है कि कौन सा ट्रिम होने वाला है कौन सा नहीं। तो एक तो ये चीज़ आपको देखना है। जैसे ये एक लाइन है और एक रेक्टेंगल है ऐसा कुछ, अगर आप ट्रिम करते हैं देखिए कौन सा डबल ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये भी चला जाएगा, ये भी जाएगा, ये भी, बस अब इसके बाद नहीं होगा। ये होता है ट्रिम कमांड। इसके बाद आता है एक्सटेंड कमांड। इस पर क्लिक करना है, इस पर सिलेक्ट करना है, इस लाइन को यहाँ तक मुझे पहुँचाना है तो क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट कर लो पहले जहाँ पे ले जाना है, इंटर, फिर इसको सेलेक्ट करेंगे तो ये यहाँ जाके टच करेंगे इसको। एक्सटेंड का कमांड का मतलब ये होता है कि एक रेक्टेंगल है, अगर ये लाइन यहाँ पे है EX, ये तो इसको मैं चाहता हूँ यहाँ तक जाए, तो क्या करेंगे, इसको आप सिलेक्ट कर लीजिए और इंटर मार के राइट क्लिक और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आएगा, फिर एक बार क्लिक करेंगे तो इसको जाके टच करेगा। इस तरह से आप इसको किसी भी चीज़ को एक्सटेंड कर सकते हैं। इसके बाद आपका आता है इरेज, इसको क्लिक करना है, सिलेक्ट करना है, इंटर कर देना है इरेज, या सिलेक्ट करिए डायरेक्ट यहाँ चले जाइए, कंट्रोल जेड मारेंगे तो वो चीज़ वापस आ जाएगा। इसको सिलेक्ट करके आप राइट क्लिक करके यहाँ से भी इरेज कर सकते हैं, कंट्रोल जेड मारेंगे तो वापस आएगा। सेलेक्ट करके यहाँ से आप मूव भी कर सकते हैं, सेलेक्ट करके यहाँ से जाके आप इसको रोटेट भी कर सकते हैं किधर भी। सेलेक्ट करके आप यहाँ से और भी देखिए ऑप्शन है, यहाँ से ग्रुप कर सकते हैं। ग्रुप का मतलब होता है सबको एक साथ जोड़ देना। ये देखिए सबको एक साथ इसमें जोड़ दिया। इसको अनग्रुप करने के लिए UNG, ये आपका अनग्रुप इंटर, अभी सब अलग हो गए एक दूसरे से, ग्रुप एक साथ, अनग्रुप एक दूसरे से अलग। ये चीज़ें यहीं पे दे दी गई हैं। जब आप किसी चीज़ को सिलेक्ट करते हैं तो यहीं पे इतने ऑप्शन दिए गए हैं जिसको आपको जानना बहुत ज़रूरी है। होता है ड्रॉ ऑर्डर। ड्रॉ ऑर्डर का मतलब होता है ये एक लाइन है, इसी के ऊपर मैं एक लाइन और बना देता हूँ, इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ। ड्रॉ ऑर्डर कैसे यूज करते हैं, अब इन दोनों को आप किसी एक को सिलेक्ट कीजिए, राइट क्लिक करके यहाँ से जाकर सेंड टू बैक, तो देखिए वो बैक में चला गया। अभी इसको सिलेक्ट करिए, राइट क्लिक करिए, सेंड टू बैक, तो वो पीछे चला गया। इसको सिलेक्ट करिए या पूरे को सिलेक्ट करिए, फिर देखिए क्या होता है, फ्रंट करिए या इसको बैक कीजिए, फ्रंट कीजिए। यही आप इसको किसी चीज़ को एक दूसरे के ऊपर जो है, तो किसी को नीचे भेजना है तो उसके लिए करेंगे, या फिर ऊपर लाना है तो उसके लिए ये चीज़ होता है। कभी कभी बहुत सी लाइनें एक दूसरे के नीचे पड़ी होती हैं, हमको दिखाई नहीं देती है, ऐसी जगह पे हम इसको सेंड टू बैक यूज़ करते हैं। फिर से सिलेक्ट करते हैं, देखिए यहाँ पे और भी ऑप्शन है, सिलेक्ट एंड डी सेलेक्ट, ये है डी सेलेक्ट। डी सेलेक्ट का मतलब है जो चीज़ यहाँ पे सिलेक्ट है अगर आप डी सेलेक्ट करते हैं तो वो छोड़ देगा उसको। सिलेक्ट है, डी सेलेक्ट करेंगे तो उसी से हट जाएगा। इसके बाद आता है सिलेक्ट सिमिलर, ये सिलेक्ट करते हैं, ये जो सिलेक्ट सिमिलर है ये तो ये इसका यूज ये होता है कि पहले आप किसी चीज़ को सिलेक्ट कर लीजिए। अभी अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया, अब मैं चाहता हूँ जितने भी इसकी प्रॉपर्टी से मिलते जुलते या इससे मिलते जुलते जितने भी टेक्स्ट हैं वो सब सिलेक्ट हो जाए। सिमिलर मतलब उससे मिलता जुलता। तो सिलेक्ट पहले किसी एक को करेंगे, फिर राइट क्लिक करके सेलेक्ट सिमिलर करेंगे। तो देखिए जितना टेक्स्ट था जो भी उसकी प्रॉपर्टी से मैच करता हुआ, उसकी स्टाइल से मैच करता था, वो सब सेलेक्ट हो गया। इसको आप चाहे तो एक साथ डिलीट भी कर सकते हैं, कंट्रोल जेड मारने से आपको फिर से वापस आ जाएगा। ये है सेलेक्ट सिमिलर का यूज, यहाँ पे होता है सेलेक्ट सिमिलर। ऐड सेलेक्टेड, ये क्या होता है, इसको आपने सेलेक्ट किया हुआ था, अब यहाँ पे अगर फिर से कोई टेक्स्ट लिखेंगे तो जो सेम उसका जो टेक्स्ट स्टाइल था वो यहाँ आ जाएगा, हाइट जो था वो यहाँ आ जाएगा। अभी आप लाइन लेते हैं, इसको सिलेक्ट करते हैं लाइन, यहाँ से जाके अगर इस पर क्लिक करते हैं तो आप समझ लीजिए आप लाइन कमांड में इंटर कर गए, कहीं जाने की ज़रूरत आपको नहीं है। अभी मैं ये डोर है, इसको सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ, तो मुझे समझ लीजिए कि एक डोर ब्लॉक में, शायद ब्लॉक में काम नहीं करता है, I think, नहीं मालूम है, लेकिन अगर मैं एक लाइन बना लेता हूँ, पॉली लाइन देखिए मैं बना दिया, इसको मैं सिलेक्ट किया, अगर मैं यहाँ पे जाके इसको सिलेक्ट करता हूँ ऐड सिलेक्टेड, तो ये देखिए तुरंत कमांड में चला गया अपने आप, हमको पॉली लाइन फिर से इंटर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो सेलेक्ट करने के बाद ये जितनी चीज़ें आ रही हो आप समझ गए होंगे मैं क्या बताना चाहता हूँ। इसमें जितनी चीज़ें उसके बाद आता है यहाँ से कुछ करेंगे तो आपको एक खुल जाता है कैलकुलेटर। फिर यहाँ से देखिए प्रॉपर्टी मैंने बताया था, यहाँ से आप फाइंड एंड रिप्लेस तो आपको पता ही होगा, ये भी खुलता है यहीं से। इसके बाद आपकी क्विक प्रॉपर्टी एक होती है जो यहाँ से ऑन होती है, देखिए इसके जाएंगे यहाँ पे देखिए तो हटाएंगे तो ये हट जाएगा। ये क्विक प्रॉपर्टी, क्विक प्रॉपर्टी का मतलब अगर आप किसी चीज़ को टच करते हैं तो तुरंत ये चीज़ अपने आप जनरेट होकर सामने आएगा, एक ऐसा खुलेगा, इसमें डिटेल इससे related colour, layer, line type, length जो भी उसमें यूज हुआ है वो सारा चीज़ इधर निकल के बाहर आ जाएगा। टेक्स्ट अगर सेलेक्ट करते हैं देखिए टेक्स्ट का हाइट, रोटेशन, यहाँ से आप रोटेशन चेंज भी कर सकते हैं, अगर आप चेंज करते हैं तो होगा। यहाँ से हाइट चेंज कर सकते हैं, स्टाइल चेंज कर सकते हैं अगर आपने स्टाइल बना के रखा है तो। ये सारी चीज़ें क्विक सिलेक्ट में यहीं से काम हो जाता है। और यहाँ से देखिए इस पर अगर आप जाते हैं ये क्लीन स्क्रीन पे क्लिक करते हैं तो आपका स्क्रीन देखिए पूरा क्लीन हो जाता है, जो आपके कमांड थे सब बाहर से।
हाय फ्रेंड, हम फिर से वापस आते हैं और हम यहाँ पे बताए थे आपको ये मूव कमांड के बारे में। ये जो टूल है अपना मॉडिफाई, ये सबसे ज़्यादा यूज होता है AutoCAD जब आप काम करते हैं तो ये सारा चीज़ सबसे ज़्यादा यूज होता है। तो इसके बारे में मैं डिटेल में आपको बता दे रहा हूँ, वन बाय वन आप देख लीजिए अच्छे से। एम, अगर कोई एक ऑब्जेक्ट है आपके पास, मैं एक रेक्टेंगल ले लेता हूँ, ये देखिए मूव का जो यूज है, इसको हम सेलेक्ट करते हैं, एम इंटर करते हैं और इसको आप देखिए अभी ये F8 आप ऑर्थो ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ से F8 से, और इसको डिस्टेंस दे देंगे 10 या 12, जितनी भी दूर इसको ले जाना है। अगर एक सपोज आप लाइन मार दीजिए, यहाँ से इसको हमें 10 की दूरी पे रखना है, देखिए ये 10 की दूरी पे यहाँ से चला जाता है। आप जितना डिस्टेंस आप इसको देंगे उतनी दूरी पे जाएगा। ये है इसका main use. M enter, select object enter, जहाँ कहीं आपको ले जाना, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ जिधर भी ले जाना आप उधर ले जाना, अप डाउन एंड ये चीज़ जो अगर बार बार आ रहा है, इससे अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो यहाँ से आप इसको क्विक प्रॉपर्टी बंद कर सकते हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, मूव कमांड। दूसरा आता है रोटेट कमांड। फिर से देख लीजिए, इसको सिलेक्ट करना है, इंटर करना है, कोई भी एक कॉर्नर पकड़ के इसको हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, जब तक ये रोटेट होगा जब तक आपका ये आर्थो यहाँ पे होता है, देखिए सॉरी, इसको आप ऑन ऑफ करते रहिए आर्थो को, तो ये उस हिसाब से वर्क करता जाएगा। तो ये भी बहुत यूज होता है आर्थो का भी। तो और इसमें जो टूल्स दिख रहे हैं इनका सबका भी देखिए, यहाँ से आप डायरेक्ट स्केल चेंज कर सकते हैं पूरी चीज़ का, और यहाँ पे इसको देख सकते हैं क्या क्या आपके यूज के लिए है सुटेबल, वो चीज़ आप यहाँ से देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा स्नैप ये जो है, और यहाँ से देखिए आइसोमेट्रिक कर्सर आप चेंज कर सकते हैं। देखिए अगर आप आइसोमेट्रिक कर्सर चेंज करते हैं तो ये अभी इसका कर्सर आपका देखिए अगर F8 on है तो ऐसे चलेगा, 30 30 एंड 30, ये आपका जो होता है ये आइसोमेट्रिक है। इसको F5 से चेंज करते हैं, प्रेस F5 करेंगे, कंट्रोल ये यहीं से आप चेंज कर सकते हैं। वैसे आप F5 अगर प्रेस करेंगे तो ये कर्सर चेंज होता जाएगा। फिर यहाँ से अगर आप लाइन लेंगे तो देखिए ये 90 पे चलने लगा गया ऐसा। फिर से अगर आप यहाँ से कर्सर चेंज कर देते हैं, कोई और स्टाइल लगा देते हैं, तो ये आपका कुछ इस तरह से चलेगा।
तो कभी भी कोई भी चीज़ बनाने के लिए जब भी आइसोमेट्रिक वर्क आप करते हैं, कुछ इसी तरह से लोग काम करते हैं। इधर से जाना है, आप अब देखिए ये इधर नहीं जा रहा है, इसके लिए आप F5 इसमें ये है, प्रेस F5 करेंगे तो ये अभी देखिए दूसरे डायरेक्शन में चलना शुरू कर दिया है। फिर यहाँ से अगर आपको भी फिर से चेंज करना है तो फिर से आप F5 press करेंगे तो देखिए इस तरह से 30, 30 एंड 90 इस पे ये आइसोमेट्रिक के लिए यूज किया जाता है। तो जब भी आपको आइसोमेट्रिक पे काम करना होगा तो आप यहाँ से कर्सर चेंज कर सकते हैं और उसको F5 से चेंज करते रहेंगे, 3 टाइम कर्सर चेंज होता है, तो ये ध्यान रखना है। सामने आ गया तो इसलिए बता दिया इसको। और फिर इसको आप यहाँ से जाके देखिए स्नैप सेटिंग में जाके यहाँ से ये पे लगा दीजिए तो आप उस पर आ जाएंगे। दूसरा चीज़ रोटेट के बाद आता है आपका, एक तो रोटेशन ये भी हो गया कि अगर आपका कोई लाइन है, अगर आप इसको रोटेट करते हैं और अगर इसको आप 45 की एंगल देते हैं तो ये 45 पे घूम जाएगा। अगर आप इसको 90 देते हैं तो उस हिसाब से एंगल देके आप इसको जैसे चाहे जिस डायरेक्शन में इसको रोटेट कर सकते हैं। दूसरा ये है कि अगर एक रेक्टेंगल है, इसको इसके पैरेलल रखना है तो क्या करेंगे, R O enter select object enter click यहाँ पे करेंगे फर्स्ट पॉइंट, इसको रेफरेंस से लेंगे, are inter फिर प्रेस करेंगे, फिर क्लिक क्लिक और क्लिक। एक तो ये हो गया। यही चीज अगर एक ऐसा कोई ऑब्जेक्ट है ऐसा, अभी इसको आपको इस रेक्टेंगल को इसके पैरेलल रखना है तो क्या करेंगे, AL inter align, इसको सिलेक्ट करेंगे, इंटर करेंगे, ये पॉइंट पकड़ेंगे यहाँ रखेंगे, ये पॉइंट पकड़ के यहाँ रखेंगे और डबल इंटर। तो देखिए ये एक चीज हो सकता है, अलाइन कमांड इसको यूज करते हैं। कोई भी टेक्स्ट वगैरह अगर आपको रखना है, ये टेक्स्ट है, इसको इसके पैरेलल रखना है तो क्या करेंगे, AL inter करते हैं, सेलेक्ट करेंगे, एक पॉइंट पकड़ के इधर रख देते हैं, दूसरा पॉइंट पकड़ के उधर रख देते हैं और इंटर कर देंगे तो वहां पे जाके अलाइन उसके हो जाता है। तो ये अलाइन कमांड भी आप याद रखिएगा, AL inter होता है। दूसरा ये है एक्सटेंड एंड ट्रिम, ये भी आपको फिर से बता दे रहा हूँ, ये चीज है। अगर यहाँ पे कोई लाइन ऐसे पड़ा है, अगर आप इसको यहाँ तक करते हैं तो EX enter select object, जहाँ तक आपको ले जाना है ये सेलेक्ट करेंगे तो ये सीधा एक्सटेंड हो जाएगा। यही है एक्सटेंड का कमांड। अभी ट्रिम का कमांड क्या है, ये ट्रिम हो गया, इसको क्या करते हैं, सेलेक्ट करेंगे, इसका कीवर्ड है TR enter. अभी इसको ट्रिम करना है तो देखिए एक बार इंटर किए हैं आप सीधा दो बार इंटर कर दीजिए और यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, डायरेक्टली डिलीट हो जाएगा। कंट्रोल जेड मार के हम वापस आ जाते हैं। फिर से हम कमांड में जाते हैं, ट्रिम, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, इंटर करने के बाद अब फिर आप जो सेलेक्ट करना है उसको आप डिलीट कर सकते हैं। ये तरीका है, तो जो आपको पसंद हो वैसा आप कर सकते हैं। जो ट्रिम होने वाली चीज होगी वो ट्रिम हो जाएगी, नहीं होने वाली तो नहीं होगी। और इसको आप सेलेक्ट करके यहाँ से आप इसको इरेज कर सकते हैं। ये इरेज कमांड है, ER enter, ER दबाएंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, इंटर डिलीट करने के लिए। और ऐसे भी आप सेलेक्ट करके इसको सीधा डिलीट करेंगे तो डिलीट भी हो जाएगा। तो और यहाँ से सेलेक्ट करके यहाँ से भी देखिए इरेज यहाँ पे भी होता है, इसे भी कर सकते हैं, तो जैसा चाहे ऐसा। फिर आता है आपका copy command, CO enter, select object enter, ये लीजिए आप कॉपी कर लिए। फिर सेलेक्ट इंटर, ये कॉपी कर लिए। राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए मैं बताया था यहाँ पे रहता है, फिर से कॉपी कर लिए। कॉपी करके अगर आप इसको डिस्टेंस देते हैं, कॉपी किया, राइट क्लिक करके और यहाँ से यहाँ क्लिक करके अगर आप इसको कोई भी डिस्टेंस देते हैं तो वो उतनी दूर जाके देखिए बैठ जाएंगे। यहाँ से आपने कॉपी किया, यहाँ से चला गया, जो भी आप डिस्टेंस देते हैं तो इससे आप कॉपी। एक होता है मिरर कमांड। मिरर का मतलब हो गया आपका ये ड्राइंग है, ये अगर आप इसको क्लिक करते हैं मिरर को, इसको सिलेक्ट करते हैं, इंटर करते हैं, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, दो बन जाता है। फिर से देख लीजिए, सिलेक्ट करते हैं, इंटर करते हैं, यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन और आता है। अगर आप चाहते हैं कि ये चीज़ ना यहाँ पे रहे तो यस कर दीजिए, तो वहाँ से ऑब्जेक्ट हट जाएगा। दूसरा है कि फिर से देख लीजिए मिरर MI enter click, अगर आप नो करेंगे तो ये यहाँ भी रहेगा और आगे भी चला जाएगा। ये चीज़ आपको देखना है मिरर कमांड। इसके बाद आपका आता है fillet command, fillet and chamfer. Fillet क्या होता है, एक रेक्टेंगल लेते हैं, अगर आप F enter दबाते हैं और are enter radius दे दीजिए, 50 दे दीजिए इंटर, ये देखिए ये होता है आपका फिलेट कमांड। फिर आता है इसी में चैम्फर, ये है फिलेट। एक बार और देख लीजिए, एक रेक्टेंगल एक लाइन ऐसा है कोई चीज, अगर आप इसको फिलेट करना चाहते हैं कि ये चारों तरफ से जुड़ जाए, F enter, select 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 select, इसको सेलेक्ट करेंगे, तो एक तो इस तरह से यूज कर सकते हैं। दूसरा कहीं पे आपको टर्निंग देना है कुछ ऐसा तो कर सकते हैं। यहीं पे फिर चैम्फर कमांड आता है, ये देखिए क्या काम है, कॉर्नर बना देना। अगर कोई चीज राउंडेड है या देखिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ट्रिम कर देता हूँ, ये कुछ अगर ऐसा लाइन है, अगर आप इसको यहाँ से यूज करते हैं चैम्फर को सेलेक्ट करेंगे दोनों तो ये कॉर्नर को जोड़ देगा। अगर कोई लाइन आपकी ऐसी पड़ी हुई है, इसको मैं एक्सप्लोर कर देता हूँ। अगर कुछ ऐसा पार्ट में है, अगर इसको आप सेलेक्ट करके और चैम्फर करेंगे, चैम्फर जस्ट इस कॉर्नर को मेंटेन करने के लिए होता है। अगर कोई चीज़ आपकी ज्वाइन नहीं है, मैंने जैसे बताया, ये देखिए एक लाइन ऐसा है, एक लाइन ऐसा है, एक लाइन ऐसा है, कुछ ऐसा अगर है तो यहाँ पे अगर आप चैम्फर यूज करते हैं तो ये देखिए क्या होता है। क्लियर। इस तरह से आप चैम्फर का यूज करते हैं। उसके बाद आगे फिर देखते हैं यहाँ पे ये एंड कर्व आता है, ये क्या है, मैं तो ज़्यादा यूज नहीं किया हूँ, तो देखिएगा आपको अगर समझ में आएगा, उसके बारे में छोड़ते हैं। इसके बाद ये आता है एक्सप्लोर कमांड। अगर कोई एक ऑब्जेक्ट है, REC एक रेक्टेंगल है, देखिए अभी ये एक ऑब्जेक्ट है, अगर इसको हम सेलेक्ट करके एक्सप्लोर कर देते हैं तो ये जितने पार्ट में था उतने पार्ट में हो जाएगा, यानी कि उस चीज़ को ब्लास्ट कर देना, तोड़ देना पार्ट पार्ट में, इसको एक्सप्लोर बोलते हैं। कोई भी चीज़ तोड़ना है, अगर कोई ब्लॉक है, जैसे ये देखिए एक ब्लॉक, अगर इसको एक्सप्लोर करेंगे तो ये पार्ट पार्ट में हो गया, यही काम है इसका। फिर हम आते हैं देखिए स्ट्रेच कमांड। स्ट्रेच कमांड का क्या यूज है, जैसे ये लाइन है, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ स्ट्रेच, इसको पकड़ के अगर डायरेक्ट खींचेंगे तो एक तो स्ट्रेच ये होता है, दूसरा है REC एक में रेक्टेंगल बनाया, अगर इसको स्ट्रेच करना है तो सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से पकड़ेंगे और ये अगर F8 आप ऑन कर लेते हैं तो देखिए इसको आप डायरेक्ट भी स्ट्रेच कर सकते हैं। दूसरा रास्ता ये है कि यहाँ से इसको कमांड को लेंगे, सेलेक्ट करेंगे, इसको इस तरह से सेलेक्ट करेंगे, इंटर करेंगे और आगे पीछे जहाँ जितना ले जाना है ले जा सकते हैं। फिर से इंटर मारेंगे, फिर से सेलेक्ट करेंगे और ये हो गया स्ट्रेच कमांड। इस तरह से आप स्ट्रेच कमांड का यूज करते हैं। याद रखिए STR जब दबाएंगे, ये देखिए यहाँ पे सेलेक्ट इंटर, अगर आप डायमेंशन दे देते हैं 50 या जो भी है तो ये डायमेंशन के साथ, ये जो भी चीज़ें इसमें डायमेंशन आप जहाँ यूज करने वाला है वहाँ यूज कर सकते हैं। स्ट्रेच कमांड इस तरह से यूज होता है। इसके बाद ये आता है आपका स्केल कमांड। स्केल क्या होता है, SC enter, select object enter scale.
हम उसको 50 कर देते हैं। ये देखिए 50 के बाद जितना साइज आपने दिया उतना बड़ा स्केल, मतलब जस्ट जितना परसेंट आपको उसको स्केल करना है वो स्केल कर सकते हैं। दूसरा चीज़ ये है कि एक रेक्टेंगल अगर आपका कुछ इस तरह से है, इतना छोटा, और इस स्केल को इस साइज को इसके बराबर करना है तो उसके लिए हम लोग स्केल यूज करते हैं। C enter, select object enter, यहाँ पे क्लिक करेंगे, रेफरेंस लेंगे are enter, यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे, इसको ला के इसके बराबर रखेंगे। इस तरह से भी आप स्केल यूज करते हैं। और एक है SC enter, पूरा सेलेक्ट ऑब्जेक्ट किया, 2 या 3% जो भी करना सेलेक्ट करके आप इसको स्केल कर सकते हैं। तो इस तरह से आप स्केल इसके सेलेक्ट करके प्रॉपर्टी में जाएंगे तो देखिए यहाँ से भी आपको बहुत सी चीज़ें मिल जाती हैं, देख सकते हैं आप इसके प्रॉपर्टी के बारे में। ये ध्यान रखिएगा, ये बार बार यूज होता है, इसके डिटेल पूरा सामने आ जाता है। एक चीज़ और बता देता हूँ, देखिए अगर इस पे आप क्लिक कर देते हैं इसको, तो अभी देखिए क्या होता है। अभी आप इसको सिलेक्ट किए हैं, अगर इसको सिलेक्ट करेंगे तो उसको छोड़ देगा, इसको सिलेक्ट करेंगे तो इसको एक को छोड़ देगा, लेकिन अगर इस पर आप टिक कर देते हैं तो आप कितना भी सिलेक्ट करेंगे उसको नहीं छोड़ेगा, वो पकड़ के रखेगा। तो ये इस पॉइंट पे ध्यान रखिएगा, बहुत ही ज़रूरी है। तो उसके बाद आगे चलते हैं, फिर ये आता है आपका array कमांड। तो array कमांड का क्या है, इसको सिलेक्ट करते हैं, इसको सिलेक्ट किया, इंटर किया, और इसके बाद यहाँ पे आप इसको बढ़ाते जाइए। देखिए इधर आप रेशियो जैसा भी इसका यूज जैसा भी आप कर सकते हैं। इसको देखिएगा, ये है आपका पाथ है। अगर आपके पास कोई लाइन है, इस तरह से कोई लाइन है और यहाँ पे ऐसा कुछ आपने बना के रखा है, तो पाथ array क्या होता है इसको देख लीजिए। सिलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करेंगे, इंटर करेंगे, कर्व को सिलेक्ट करेंगे, देखेंगे, ठीक है। इस तरह से आप इसको डिस्टेंस को जितना चाहें उतना बढ़ा सकते हैं। जो ये डिस्टेंस आपको यहाँ से यहाँ तक का होगा वही आगे आपका बढ़ता जाएगा। तो ये इस तरह से आप यूज कर सकते हैं। एक होता है फिर पोलर, ये क्या करता है, कोई सर्कल अगर आपने लिया है, यहाँ पे अगर आपने कोई चीज रखा है और अगर इसको सिलेक्ट करते हैं तो सिलेक्ट करेंगे, फिर इसको एक तो ये है, दूसरा है, इसको सिलेक्ट करके ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद इंटर करेंगे और ये क्लिक करेंगे तो ये चीज हो जाती है। फिर इसको आप बढ़ाए घटाए जैसा करना है और देखिएगा आपको समझ में आ जाएगा। इसके बाद हम आते हैं यहाँ पे ऑफसेट। ऑफसेट इसका ज़्यादातर यूज होता है, थोड़ा ये है, अगर वॉल बना रहे हैं मान लीजिए सिंगल लाइन है, आपने इसको ऑफसेट करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, select select O enter, select O enter, click बाद P, जो भी आपको देना दे दीजिए, नहीं हुआ। फिर से देखते हैं, सेलेक्ट करेंगे तो सेलेक्ट करेंगे, इंटर करेंगे, फिर क्लिक करेंगे, फिर अभी डिस्टेंस दे दीजिए 50, इसके बाद इसको थ्रो कर दीजिए। तो ये देखिए 50 पे इसको फेंक देगा। O enter O enter 50 enter, बस क्लिक करना है, इधर क्लिक करना है, इधर से इधर करोगे, जिधर आप करते जाओगे उधर ही ऑफसेट होता जाएगा। फिर से देखिए ओ इंटर, डिस्टेंस जो भी आपको देना है, या आप डायरेक्टली अगर click first point click second point अगर कर देते हैं तो वो उतने रेशियो को ले लेगा। देखिए जितने पे आपने थ्रो किया था तो ये उतने पे थ्रो कर देता है, ये है ऑफसेट। तो इसके बाद आते हैं आपका एनोटेशन में, इसमें देखते हैं क्या क्या है।